Hello, myself Rajendra Verma, team chemistry. बेटा हम लोग आज आपके ऑर्गेनिक CHEMISTRY में जो टेस्ट हुआ है उसका सॉल्यूशन करने जा रहे हैं। ठीक है बेटा, तो शुरू करते हैं हम। चैप्टर है आपके पास carbonyl compound, acid and its derivative and containing compounds. In chapter से मिला करके ये क्वेश्चन पेपर तैयार किया गया है। मैं उम्मीद कर रहा हूं आप लोगों का पेपर अच्छा गया होगा। फिर भी अगर आपको कहीं पर कोई डाउट रह गया है तो आप ये वीडियो देख करके उस डाउट को क्लियर कर सकते हैं। ठीक है बेटा, करें शुरू। सबसे पहले आपके पास क्वेश्चन है, major products of the following reaction are. एक रिएक्शन दे रखी है आपको, इसमें आपको देखना है मेजर प्रोडक्ट कौन सा रहने वाला है। तो रिएक्शन को अगर हम आइडेंटिफाई करें कि अभिक्रिया किस प्रकार की है तो आपको प्रोडक्ट को पहचानने में बहुत आसानी हो जाती है। एल्डिहाइड 50% NaOH दिया हुआ है, तो ये रिएक्शन आपके पास कैसी होगी बेटा? कैनिजारो रिएक्शन होगी। और कैनिजारो रिएक्शन में जब आपके पास दो अलग-अलग कंपाउंड दिए जाएं तो जिस कंपाउंड की रिएक्टिविटी, क्रियाशीलता ज्यादा होगी उसका ऑक्सीडेशन हो जाएगा और जिसकी रिएक्टिविटी कम होगी उसका रिडक्शन हो जाएगा। यही प्रोसेस है। तो इन दोनों में से मोर रिएक्टिव कौन सा होगा आपके पास? फॉर्मेल्डिहाइड। फॉर्मेल्डिहाइड मोर रिएक्टिव है तो फॉर्मेल्डिहाइड का हमें ऑक्सीडेशन करना है। तो फॉर्मेल्डिहाइड के ऑक्सीडेशन से ये आपको सॉल्ट मिलेगा और इसका रिडक्शन करना है तो आपको यहां पर ये अल्कोहल मिल जाएगा। अब इसके अंदर एसिडिक मीडिया है तो इसमें जब आप H plus ऐड करेंगे तो आपको ये मिलेगा। तो आपके पास इन दोनों का एक मिक्सचर मिलेगा। तो अब देखें आप, ये आपको कहां पर दिया गया है, ऑप्शंस आपके सामने हैं। ठीक है, तो देखें फॉर्मिक एसिड होना चाहिए और साथ में बेंजिल अल्कोहल। तो आंसर कौन सा चला जाएगा बेटा? फोर्थ आंसर चला जाएगा इसमें। ठीक है, next question, the major products A and B for the following reactions are respectively. एक रिएक्शन आपको दे रखी है और इसमें हमें मुख्य उत्पाद पहचानना है। तो यहां देखें, ये आपको CN नेगेटिव प्रोवाइड करवा रहा है, एक न्यूक्लियोफाइल है। ऑप्शंस ऑर्गेनिक CHEMISTRY में काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं बेटा। आप एक बार क्वेश्चन पढ़ने के बाद ऑप्शन जरूर देख लिया कीजिए, क्योंकि आपको ऑप्शन के अकॉर्डिंग हमें प्रोडक्ट सेलेक्ट करना होता है। <clears throat> तो CN नेगेटिव यहां पर अटैक करके इसको रिलीज करे, तो ऐसी कंडीशन का ऑप्शन आपको यहां पर दे रखा है, ऐसी कंडीशन का ऑप्शन आपको यहां पर दे रखा है। उसके बाद रिडक्शन करना है, अपचयन करना है, और साइनाइड का जब अपचयन होगा तो आप देखें साइनाइड का अपचयन से क्या मिलेगा, CH2NH2, यहां भी है, यहां पर भी है। ये C डबल बॉन्ड O का भी अपचयन करेगा, C डबल बॉन्ड O का भी अपचयन करेगा। तो C डबल बॉन्ड O के अपचयन से आपको यहां पर क्या मिलेगा, अल्कोहल मिलेगा। जबकि देखिए यहां पर आपके पास अपचयन नहीं हुआ है, ये तो आंसर नहीं हो सकता, ये आंसर है, ठीक है। Phenol gives symmetric tribromophenol when treated with bromine in aqueous solution, but only ortho and para-bromophenols are in carbon disulfide solution because अगर फिनॉल में आप ब्रोमीन वाटर यूज करते हैं तो ट्राइब्रोमोफिनॉल बनता है, अगर कार्बन डाइसल्फाइड लेते हैं तो मोनोब्रोमोफिनॉल बनता है, ऑर्थोब्रोमोफिनॉल और पैराब्रोमोफिनॉल। इसके पीछे रीजन आपसे पूछा गया है, क्या रीजन हो सकता है? देखें, in aqueous solution the bromine is ionized, जलीय विलयन में ब्रोमीन आयनीकृत होती है, नहीं बेटा, ये इसका आंसर नहीं हो सकता। In aqueous solution phenol exist in equilibrium with phenoxide ion which has more activating group O negative. जलीय विलयन में फिनॉल फिनॉक्साइड आयन के साथ साम्य में उपस्थित होता है जो कि अधिक सक्रियणकारी समूह रखता है। देखें, अगर हम फिनॉल को वाटर के में यूज करेंगे, ब्रोमीन वाटर, ब्रोमीन वाटर, तो नो डाउट इसका आयोनाइजेशन होगा बेटा, नो डाउट इसका क्या हो जाएगा, आयोनाइजेशन हो जाएगा। ये फिनॉक्साइड आयन इस H प्लस के साथ रिएक्ट करके वापिस फिनॉल, यानी कि एक इक्विलिब्रियम एस्टेब्लिश होगा। OH ग्रुप में प्लस एम इफेक्ट होता है और O नेगेटिव में भी प्लस एम इफेक्ट होता है। इन दोनों में से प्लस एम इफेक्ट ज्यादा किसमें रहता है बेटा, O नेगेटिव में प्लस एम इफेक्ट ज्यादा रहता है। तो नो डाउट O नेगेटिव की प्रेजेंस में फिनॉल हाईली एक्टिवेटेड है, बहुत ज्यादा सक्रिय हो गया है। इसीलिए जब आप वाटर की प्रेजेंस में ब्रोमीन ऐड करते हैं तो इसकी दोनों ऑर्थो और एक ये जो पैरा है, तीनों पोजीशन पर ब्रोमीन इलेक्ट्रोफाइल रिएक्ट कर जाता है, तो ट्राइब्रोमोफिनॉल बनता है। तो आपको यही इस क्वेश्चन में पूछा है, तो इसका आंसर आपके पास क्या आ जाएगा, सेकंड आंसर आ जाएगा। ठीक है। Which of the following compound is not obtained by hydration of alkyne? कौन सा यौगिक एल्काइन के जलयोजन से नहीं प्राप्त होगा बेटा? एल्काइन का आपको जलयोजन करना है। देखो क्या है इसके अंदर, अगर मैं यहां पर इसका हाइड्रेशन करना चाहता हूं तो नो डाउट मुझे यहां H plus diluted H two S O four काम में लेना है और साथ में इसके मुझे एक ट्रेस अमाउंट HgSO4 की भी ऐड करनी पड़ती है। यहां पर रिएक्शन अकॉर्डिंग टू मार्कोनिकॉफ होती है, तो आपके पास ये एक आंसर आएगा। अब ये इनॉल फॉर्म है, ये क्या है आपके पास, एक इनॉल फॉर्म है बेटा। इनॉल फॉर्म टोटोमेराइज होगा, इसकी चलाव्यवता हो जाएगी क्योंकि मीडियम एसिडिक है। चलाव्यवता टोटोमेरिज्म या तो एसिडिक मीडियम में होता है या बेसिक मीडियम में होता है। ये आपके पास एक आंसर आएगा कीटोन। अब हमें सोचना है कि क्या इस प्रोसेस से आप CH3CHO बना सकते हो क्या? अगर मैं यहां पर R को H से रिप्लेस कर दूं, R को H से रिप्लेस कर दूं तो CH3CHO बन जाएगा, इसका फॉर्मेशन हो सकता है। आपसे पूछा है not obtained पूछा है, तो ये तो फॉर्म हो रहा है। अब देखिए कीटोन फॉर्म होगा क्या? अगर मैं यहां पर R को रिप्लेस कर दूं किससे बेटा, CH3 से, तो अगर मैं यहां CH3 लगाऊंगा तो मुझे ये कीटोन मिल जाएगा, ये तो फॉर्मेशन हो रही है। अब सोचने वाली बात है, फॉर्मेल्डिहाइड यहां बनेगा क्या बेटा? यहां पर आपके पास दो कार्बन तो ऑलरेडी हो गए हैं और फॉर्मेल्डिहाइड में तो एक ही कार्बन है, तो आपका आंसर सीधा सीधा कौन सा चला गया, फॉर्मेल्डिहाइड। अब देख लेते हैं ये भी बन रहा है क्या। तो अगर मैं R को C2H5 से रिप्लेस कर देता हूं तो मुझे फोर्थ ऑप्शन में मिल जाएगा। तो not obtained पूछा है, जलयोजन से नहीं प्राप्त होता है आपसे पूछा है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होती है, आप क्वेश्चन को ढंग से स्टडी करें तो आपका आंसर क्या चला जाएगा, थर्ड आंसर चला जाएगा। ठीक है बेटा।
एक रिएक्शन है आपके सामने, डाइबॉल एच और उसके बाद एसिडिक मीडियम में हाइड्रोलाइसिस दिया है। डाइबॉल एच क्या करेगा यहां पर, ये हमें देखना है किसके साथ रिएक्शन करेगा। इसका इसके लिए कोई रिएक्शन नहीं है, इसका कोई रिएक्शन नहीं है। यहां पर देखें आप, यह आंसर नहीं हो सकता। यहां पर अनरिएक्टेड, अनरिएक्टेड, अनरिएक्टेड है, चलो ठीक है। ये तो साइनाइड के साथ डाइबोल एच क्या करने वाला है देख लेते हैं। अगर हम डाइबोल एच को इसके साथ ऐड करेंगे तो ये रिड्यूसिंग एजेंट है, अपचायक है, और फिर इसमें जब आप इसको ऐड करेंगे ये यहां से ब्रेक हो जाएगा, CHO मिलेगा। तो फाइनली आप देख पा रहे हैं CN किसमें कन्वर्ट हो गया, एल्डिहाइड में कन्वर्ट हो गया। तो CN aldehyde में कन्वर्ट होगा, CN aldehyde में कन्वर्ट हो रहा है, CN aldehyde में कन्वर्ट नहीं हो रहा है, CN aldehyde में कन्वर्ट नहीं हो रहा है। आपका आंसर क्या चला गया बेटा, सेकंड चला गया। ठीक है। Number of products including stereoisomers, तो इसकी रिएक्शन देखें, ये एक रिडक्शन प्रोसेस है। इस रिडक्शन प्रोसेस से हमें क्या मिल रहा है वो देख लेते हैं। कीटोन का जब रिडक्शन करवाएंगे तो ये अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाएगा, और जैसे ही आप देख रहे हैं अल्कोहल बन रहा है, यहां पर एक कायरल सेंटर डेवलप हो गया। जब मॉलिक्यूल में एक ही कायरल सेंटर डेवलप होता है तो उस केस में ये मॉलिक्यूल क्या बना बेटा, कायरल। तो कितने फॉर्म में अवेलेबल होगा ये, टू फॉर्म्स में अवेलेबल होगा। फर्स्ट फॉर्म आपके पास होगा डेक्स्ट्रो रोटेटरी, सेकंड फॉर्म आपके पास होगा लीवो रोटेटरी। तो आपसे पूछा गया था इंक्लूडिंग स्टीरियो आइसोमर, त्रिविम समावयवियों को शामिल करते हुए पूछा है। तो आपके पास यहां पर जो नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स आएंगे वन प्लस वन टू आएंगे, यानी कि आंसर क्या आ जाएगा बेटा आपके पास, फर्स्ट आंसर आ जाएगा। समझ में आ रही है बेटा? ठीक है। Which reagent is suitable for this conversion? आपको एक कन्वर्जन दिया हुआ है, इसके लिए सुटेबल रिएजेंट हमें चेक करना है। देखें डबल बॉन्ड पर किसी तरह से कोई रिएक्शन नहीं होनी चाहिए। आप रिएक्टेंट से प्रोडक्ट को कंपेयर करके ही क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। यहां पर ईस्टर ग्रुप है और यहां पर अल्कोहल ग्रुप है। ईस्टर को अल्कोहल में कन्वर्ट करना है, ईस्टर को अल्कोहल में कन्वर्ट करना है, अल्कोहल में इसको रिड्यूस करना है। तो ईस्टर को अल्कोहल में कन्वर्ट करने का काम लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड करेगा। कौन करेगा? लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड करेगा बेटा। तो इसमें आप देख लें लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड कौन सा है आपके पास, सेकंड आंसर है, बाकी इसमें काम नहीं करेंगे। ठीक है बेटा।
50% NaOH, CCl3 CHO, CCl3 CHO, 50% NaOH यानी कि OH नेगेटिव। कौन सी रिएक्शन हो गई बेटा? एडिशन। कौन सी रिएक्शन हो गई है? Addition reaction. OH H, clear है बेटा? अब आप देखें इसके बाद क्या होगा, ये जब अपनी पोजीशन को गेन करेगा तो इसमें यहां पर गुड लिविंग ग्रुप कौन है? CCl3 good leaving group है, तो ये इसको छोड़ के चला जाएगा। CCl3 negative एक गुड लिविंग ग्रुप है, प्लस यहां पर आपको क्या मिल रहा है बेटा? HCOOH, ये तो मिल रहा है HCOOH। ये यहां से H plus gain करेगा, सॉरी सॉरी CCl3 negative, ये यहां से H plus gain करेगा तो आपका जो आंसर आएगा वो आएगा CHCl3 plus HCOO negative. ये आपके पास आंसर है। बात समझ में आ रही है बेटा? CCl3 CHO 50% NaOH है, तो NaOH यहां क्या करने वाला है? एज ए न्यूक्लियोफाइल यहां न्यूक्लियोफिलिक एडिशन शो करेगा, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन। उसके बाद एलिमिनेशन प्रोसेस हो गया। उसके बाद क्या हो गया यहां पर? एलिमिनेशन, विलोपन अभिक्रिया हो गई। ये गुड लिविंग ग्रुप है, ये रिलीज हो जाएगा। अब यहां पर एक प्रोटॉन ट्रांसफर रिएक्शन हो गई, ठीक है, एसिड बेस रिएक्शन। ये यहां से H plus gain करेगा, तो आपके पास कुछ ऐसा आंसर आएगा बेटा। देखें कौन सा आंसर है इस तरह का, ये रहा सेकंड आंसर। बात समझ में आ गई? ठीक है। आइडेंटिफाई या find out product in the following reaction sequence. आपको देखना है प्रोडक्ट क्या है। तो देखें बेटा, सबसे पहले आप इसका ओजोनोलाइसिस करेंगे, ये बॉन्ड यहां से ब्रेक होगा। आप देखें यहां पर Zn नहीं है तो ये ऑक्सीडेटिव ओजोनोलाइसिस है। तो जब आप इसका ऑक्सीडेटिव ओजोनोलाइसिस करेंगे तो यहां पर कुछ ऐसा कार्बोक्सिलिक एसिड बनेगा आपके पास बी। अब इसके बाद क्या है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जब आप इसमें ऐड करेंगे तो C H two, C H two और आपको एक कैल्शियम सॉल्ट मिलेगा। क्या मिलेगा? Calcium salt. इस कैल्शियम सॉल्ट को आपको हीट करना है। कैल्शियम सॉल्ट को हीट करेंगे तो ये वाला पोर्शन यहां से रिलीज हो जाएगा, एक कीटोन आपको मिलने वाला है, ये कीटोन सी। अब यहां पर कौन सी रिएक्शन हो रही है? सी कीटोन है और यहां पर वॉल्फ किश्नर रिडक्शन हो रहा है बेटा। वॉल्फ किश्नर रिडक्शन जब करवाएंगे तो आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? सेकंड आंसर आ जाएगा। बात समझ में आ रही है? इसका ऑक्सीडेटिव ओजोनोलाइसिस, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से रिएक्शन करेंगे, एसिड बेस रिएक्शन कौन सी हो गई? एसिड बेस रिएक्शन, ये एसिड है ये बेस है, एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगी तो यहां से वाटर मॉलिक्यूल बाहर चला जाएगा तो कैल्शियम सॉल्ट बनेगा और इसमें टेम्परेचर भी प्रोवाइड करवा रखा है। तो कैल्शियम सॉल्ट को जब आप टेम्परेचर प्रोवाइड करवाते हैं तो ड्राई डिस्टिलेशन प्रोसेस हो जाता है, शुष्क आसवन क्रिया हो जाती है। तो यहां पर आपको एक कीटोन मिलेगा और कीटोन में वॉल्फ किश्नर रिडक्शन आप कर रहे हैं, वॉल्फ किश्नर अपचन आप कर रहे हैं, तो आपको नो डाउट यहां आंसर क्या मिलेगा? सेकंड आंसर आ जाएगा। Alcohol and carboxylic acid can be distinguished. Alcohol और कार्बोक्सिलिक एसिड दोनों को डिस्टिंग्विश करना है बेटा। सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ ये नेगेटिव टेस्ट देगा, ये पॉजिटिव टेस्ट देगा, डिस्टिंग्विश हो गया। सोडियम, सोडियम के साथ ये भी पॉजिटिव टेस्ट देगा और ये भी पॉजिटिव टेस्ट देगा, डिस्टिंग्विश नहीं हो रहा है बेटा। तो इससे दोनों पॉजिटिव टेस्ट दे रहे हैं और इसमें सिर्फ कार्बोक्सिलिक एसिड ही पॉजिटिव टेस्ट दे रहा है। जब आप इसको इसके साथ ट्रीट करेंगे तो CO2 gas release होना शुरू हो जाएगी, तो आपके पास आंसर क्या आ जाएगा? फर्स्ट आंसर आ जाएगा। रीजन समझ में आ रहा है? ठीक है। Which of the following pair can not be, can not be पूछा है बेटा आपसे, विभेदित नहीं किया जा सकता। किसके द्वारा पूछा है? टॉलेन अभिकर्मक, टॉलेंस रिएजेंट दिया गया है बेटा। ठीक है, तो देखें एल्डिहाइड पॉजिटिव टेस्ट देगा, कीटोन नेगेटिव टेस्ट देगा, डिस्टिंग्विश कर सकते हो आप, विभेदित कर सकते हो। एल्डिहाइड यहां पर पॉजिटिव टेस्ट देगा और फॉर्मिक एसिड भी पॉजिटिव टेस्ट देता है बेटा, डिस्टिंग्विश नहीं हो सकता है। एल्डिहाइड में यहां पर पॉजिटिव टेस्ट आएगा और यहां कीटोन में नेगेटिव टेस्ट आएगा, डिस्टिंग्विश हो जाएगा। एल्डिहाइड में पॉजिटिव टेस्ट आएगा, कीटोन में नेगेटिव टेस्ट आएगा, डिस्टिंग्विश हो जाएगा। आपसे पूछा है can not be, answer आपके पास कौन सा आ गया बेटा? सेकंड आंसर आ जाएगा। कौन सा आंसर आ जाएगा? सेकंड आंसर आ जाएगा, क्योंकि दोनों ही पॉजिटिव टेस्ट दे रहे हैं।
Which reaction is used to prepare aldehyde? Aldehyde को प्रिपेयर करना है बेटा, एल्डिहाइड का निर्माण करना है आपको, इस पर फोकस करें। कैनिजारो रिएक्शन एल्डिहाइड शो करता है, कैनिजारो रिएक्शन से एल्डिहाइड का फॉर्मेशन नहीं होता है। Aldol condensation aldehyde compound show करता है, एल्डिहाइड का प्रिपरेशन नहीं होता इससे। रोजेनमुंड रिडक्शन, रोजेनमुंड रिडक्शन से आप एल्डिहाइड प्रिपेयर कर सकते हैं। रोजेनमुंड रिडक्शन से आप एल्डिहाइड प्रिपेयर कर सकते हैं। एचवीजेड से एल्डिहाइड नहीं है। एल्डिहाइड को प्रिपेयर करना है, स्टूडेंट इसमें कंफ्यूज हो जाता है, माइंड में एल्डिहाइड लिखता है तो दिमाग में आता है कि कैनिजारो रिएक्शन भी एल्डिहाइड के लिए है, एल्डोल भी एल्डिहाइड के। एल्डोल और कैनिजारो दोनों एल्डिहाइड शो करते हैं। क्वेश्चन में आपसे पूछा है एल्डिहाइड का प्रिपरेशन, ठीक है। Which of the following compound gives red precipitate when heated with Fehling solution? अब आपसे पूछा है इनमें से कौन फेलिंग सॉल्यूशन से रिएक्ट करेगा, तो फेलिंग सॉल्यूशन से एलिफेटिक एल्डिहाइड रिएक्ट करता है, एरोमेटिक एल्डिहाइड रिएक्ट नहीं करता है और कीटोन भी रिएक्ट नहीं करता है। कार्बोक्सिलिक एसिड रिएक्ट नहीं करेगा, एरोमेटिक एल्डिहाइड रिएक्ट नहीं करेगा, एलिफेटिक एल्डिहाइड रिएक्ट करेगा। आंसर कौन सा आ गया बेटा? थर्ड आ गया, ठीक है। Compound A form phenyl hydrazone. देखिए आप कंपाउंड ए की अगर मैं बात करूं तो इस मॉलिक्यूलर फॉर्मूला पर आपका ये ऑप्शन मैच नहीं कर रहा है, बाकी सारे मैच कर रहे हैं। ये हाइड्रेजोन बनाएगा, ये भी हाइड्रेजोन बनाएगा, ये भी हाइड्रेजोन बनाएगा। आगे चलते हैं। A does not react with Tollens reagent, इसमें टॉलन रिएजेंट रिएक्ट नहीं करेगा, इसमें टॉलन रिएजेंट रिएक्ट नहीं करेगा, इसमें रिएक्ट करेगा, तो ये भी ऑप्शन गलत हो गया। डज not पूछा है। Does not give iodoform test, does not give iodoform test, यहां पर आयोडोफॉर्म टेस्ट हो जाएगा, इसमें आयोडोफॉर्म टेस्ट नहीं होगा, तो ये भी ऑप्शन रिजेक्ट हो गया। तो आंसर कौन सा बचा बेटा आपके पास? थर्ड आंसर बचा। बात समझ में आ रही है? पहले तो ये मॉलिक्यूलर फॉर्मूला बेस्ड हमने सेकंड ऑप्शन रिजेक्ट कर दिया क्योंकि मॉलिक्यूलर फॉर्मूला मैच नहीं कर रहा है। फिनाइल हाइड्रेजीन में सारे ही रिएक्ट कर रहे थे, बाकी जो बचे हुए थे। Does not react with Tollens reagent, उसमें फोर्थ ऑप्शन रिजेक्ट हो गया। Does not give iodoform test, इसमें फर्स्ट ऑप्शन रिजेक्ट हो गया। तो ऑप्शन क्या सा बचा आपके पास? थर्ड। और जब आप इसमें क्या करेंगे, रिडक्शन करेंगे, तो इससे क्या बनेगा? रिडक्शन से नॉर्मल पेंटेन बना सकते हो आप रिडक्शन करके, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है।
Which reaction is called saponification? Saponification means alkaline hydrolysis of ester. Saponification का मतलब क्या है? Alkaline hydrolysis of ester, ester का क्षारीय माध्यम में जल अपघटन, क्योंकि इस प्रोसेस से आप साबुन बना सकते हैं, इसलिए इसका नाम है साबुनीकरण, स्पोनिफिकेशन। तो इनमें से देख लो एल्कलाइन हाइड्रोलाइसिस ऑफ ईस्टर कौन सा है बेटा? फोर्थ आंसर है, ठीक है। एल्डिहाइड और C S three M G B R और ये सारा प्रोसेस अगर आप यूज करेंगे तो आपको यहां पर नो डाउट कैसा अल्कोहल मिलेगा? टू डिग्री अल्कोहल मिलेगा बेटा। क्या मिलेगा आपको यहां पर? Two degree alcohol. Formaldehyde से बनता है वन डिग्री अल्कोहल, अदर एल्डिहाइड से बनता है टू डिग्री अल्कोहल, और कीटोन से क्या बनता है? थ्री डिग्री अल्कोहल, जब आप ग्रिग्नार्ड रिएजेंट उसके बाद हाइड्रोलाइसिस करवाते हैं। ये कॉमन सा कॉन्सेप्ट है जो याद रहना चाहिए। अब इस अल्कोहल का हमें ऑक्सीडेशन करना है, ये टू डिग्री अल्कोहल है, टू डिग्री अल्कोहल का अगर आप ऑक्सीडेशन करेंगे तो आपको यहां पर कीटोन मिलेगा। अब देखें ऐसा आंसर आपको कहां पर दिखाई दे रहा है। First, carboxylic acid is not, ये, ये स्टेटमेंट बड़े अच्छे से पढ़ने होते हैं बेटा। कार्बोक्सिलिक अम्ल प्राप्त नहीं होता है, ये पूछा है आपसे। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट और एल्डिहाइड की रिएक्शन से आप अल्कोहल बना सकते हो, यहां पर अल्कोहल मिलेगा, कार्बोक्सिलिक एसिड नहीं। इसमें कार्बोक्सिलिक एसिड मिलेगा, इसमें साइनाइड का हाइड्रोलाइसिस करवा रहे हो, कार्बोक्सिलिक एसिड मिलेगा। एल प्राइमरी अल्कोहल का अगर आप इस कंडीशन में ऑक्सीडेशन करवाएंगे कार्बोक्सिलिक एसिड मिलेगा। आंसर क्या जाएगा? फर्स्ट जाएगा। Which is correct about, ये स्टेटमेंट याद रखने वाले हैं। It is a gas at room temperature, correct है। It's 40% aqueous solution is known as formalin, इसका जलीय 40% जलीय फॉर्मेलिन, ये भी सही है। It is used for Cannizzaro reaction, Cannizzaro ये भी सही है। तो इसका आंसर क्या आ गया? फोर्थ आंसर आ गया। इसमें तो कुछ ऐसा कुछ था नहीं। ये कौन सी रिएक्शन है बेटा? कैनिजारो। कैनिजारो रिएक्शन में आपसे पूछा है स्लो स्टेप। कैनिजारो रिएक्शन का स्लो स्टेप कौन सा होता है? जहां पर आप हाइड्राइड को ट्रांसफर करते हैं। देखो कैनिजारो रिएक्शन में हाइड्राइड एच नेगेटिव ट्रांसफर भी होता है और प्रोटॉन H plus transfer भी होता है, लेकिन slow step rate determining step, धीमा पद मतलब वेग निर्धारक पद में क्या ट्रांसफर होता है? हाइड्राइड H negative का ट्रांसफर होता है। तो आंसर क्या आ गया आपके पास? सेकंड आ गया बेटा। डाइल्यूटेड KMnO4 ketone है और साथ में टेम्परेचर है, ये रिएक्शन कौन सी हो जाएगी? एल्डोल कंडेंसेशन। कौन सी रिएक्शन होगी बेटा? ये एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन हो गई। तो मैं इसको ऐसे डायरेक्ट सॉल्व कर सकता हूं।
मैं इसको इस तरह से डायरेक्ट सॉल्व कर सकता हूं। अब ये आपको देखना है इसमें क्या आंसर आ रहा है। सी एस थ्री, ये आपके पास आंसर आएगा। चेक कर लो बेटा कौन सा आंसर आएगा, फर्स्ट आंसर आएगा। ठीक है, कौन सी रिएक्शन है? Aldol condensation. Lithium aluminium hydride क्या है? एक रिड्यूसिंग एजेंट है, एक अपचायक है। ये क्या करेगा? इसको कन्वर्ट करेगा अल्कोहल में और इसके साथ कोई रिएक्शन नहीं करेगा। बस ये चेक करना आप। ये आंसर नहीं होगा, ये आंसर नहीं होगा, ये भी आंसर नहीं होगा। आंसर कौन सा चला जाएगा? फोर्थ आंसर चला जाएगा। ठीक है, फोर्थ आंसर। अब इसको देखें, ये वो एल्डिहाइड है जहां पर अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, अल्फा हाइड्रोजन जीरो। इसका मतलब रिएक्शन कौन सी हो गई? ये यहां से यहां तक, ये वाली कौन सी रिएक्शन हो गई? ये कैनिजारो रिएक्शन हो गई। वो भी कौन सा? इंट्रामोलिक्यूलर, अंतः अणुक। तो एक ग्रुप का ऑक्सीडेशन कर दो, दूसरे ग्रुप का रिडक्शन कर दो। एक का ऑक्सीडेशन कर दो और दूसरे ग्रुप का रिडक्शन कर दो, ये बनेगा। अब इसमें H plus ऐड करो, H प्लस ऐड करने से प्रोटोनेशन हो गया और एसिडिक मीडियम में इसे गर्म भी कर रहे हैं आप, तो नो डाउट यहां पर ये इस पर अटैक करके इसको रिमूव करने का काम करेगा। कौन सी reaction? Esterification, intramolecular, intramolecular esterification. Answer कौन सा आ गया बेटा आपके पास? फोर्थ आंसर आ गया। बात समझ में आ गई? ठीक है, इस रिएक्शन को ध्यान से देखो, ये क्या, कौन सी रिएक्शन बन रही है? Wolff Kishner reduction. Wolff Kishner reduction में ये ग्रुप किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? सी एस टू में कन्वर्ट हो जाएगा। देखो यहां पर सी एस टू में कन्वर्ट हो गया, यहां पर सी एस टू में कन्वर्ट हो गया, यहां पर सी एस टू में कन्वर्ट हो गया। तो ये तो ऑप्शन वैसे ही रिजेक्ट हो गया। सी एल ये गड़बड़ कर रहा है, तो ये भी आंसर नहीं है। अब इन दोनों को चेक करना है। जब वॉल्फ किश्नर रिडक्शन में आप, ये आपके पास ये हेलोजन डेरिवेटिव है, और एल, ये KOH के साथ जब इसको हीट करेंगे तो यहां पर एलिमिनेशन प्रोसेस हो जाएगा, विलोपन अभिक्रिया हो जाएगी। ये अल्फा कार्बन और ये बीटा कार्बन, तो यहां पर एक डबल बॉन्ड बन जाएगा। आंसर क्या आ जाएगा बेटा? थर्ड आंसर आ जाएगा। दो प्रोसेस हो गए, एक ये किसका काम करेगा? वॉल्फ किश्नर रिडक्शन का, और दूसरा यहां पर विलोपन अभिक्रिया होगी, एलिमिनेशन प्रोसेस होगा। तो आंसर कौन सा आ जाएगा आपके पास? थर्ड आंसर आ जाएगा। अब कुछ एक स्टूडेंट इसमें थोड़ा सा कंफ्यूज रहते हैं कि ये विलोपन एलिमिनेशन कर रहे हैं, यहां पर KOH L, हमें जो पढ़ाया गया है कि अल्कोहलिक KOH काम में आता है, तो बेटा इसके अंदर भी जब आप ये प्रोसेस कंप्लीट करते हैं तो इसमें as a solvent ethylene glycol काम में आता है। सॉल्वेंट क्या काम आता है? इथाइलिन ग्लाइकोल, यानी कि अल्कोहल एक सॉल्वेंट की तरह से काम कर रहा है, तो ये रिएक्शन हो जाती है बेटा। देखें क्या है इसमें, क्या बनेगा देख लेते हैं। ये रिलीज हो जाएगा, क्या बनेगा बेटा? ये बनेगा। देखें ये एक कंपाउंड ए है, ये कंपाउंड ए है। A can show geometrical isomerism, नहीं ये ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो नहीं करेगा क्योंकि ये पोर्शन सेम है। ए is hydrazone, नहीं ये ए कौन सा कंपाउंड है? ऑक्सिम। कौन सा कंपाउंड है? Oxime. A is formed by addition element, बिल्कुल correct. Aldehyde ketone ammonia derivative के साथ जब रिएक्ट करता है तो प्रोसेस किस मैकेनिज्म के थ्रू कंप्लीट होता है? एडिशन एलिमिनेशन मैकेनिज्म के थ्रू कंप्लीट होता है। तो इसका मतलब इसमें थर्ड आंसर आपके पास आएगा। Which of the following compound gives iodoform test दे पूछ रहा है बेटा, ऐसा कौन सा है जो आयोडोफॉर्म टेस्ट देने वाला है? आयोडोफॉर्म टेस्ट देने के लिए आपके पास या तो ऐसा कोई ग्रुप होना चाहिए या कोई ऐसा ग्रुप होना चाहिए। अल्कोहल है तो ऐसा होना चाहिए, एल्डिहाइड कीटोन है तो ऐसा होना चाहिए। तो देखें इसमें आयोडोफॉर्म टेस्ट नहीं है, आयोडोफॉर्म टेस्ट है, आयोडोफॉर्म टेस्ट है, यहां आयोडोफॉर्म टेस्ट नहीं है। तो बी और सी आपसे पूछा है, आंसर कौन सा आ गया? फोर्थ आंसर आ गया बेटा। ठीक है, सीधा सिंपल सा क्वेश्चन है, कहीं कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। NEET में इसी तरह से सिंपल सिंपल क्वेश्चन आते हैं, कोई टिपिकल क्वेश्चन बहुत ज्यादा इस तरह से नहीं बनते हैं, थोड़ा सा आपको ढंग से क्वेश्चन पढ़ना है बस। Aromatic aldehydes are less reactive than aliphatic aldehyde. Aromatic aldehyde और एलिफेटिक एल्डिहाइड को जब आप कंपेयर करते हैं तो आप देखें यहां पर एक रेजोनेंस हो रहा है जिसमें इसका कौन सा इफेक्ट काम कर रहा है, plus M. Plus M effect की इसकी वजह से, इसके प्लस एम इफेक्ट की वजह से ये जो कार्बन है यहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज हो जाती है। जब इस कार्बन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज होगी तो इस कार्बन की न्यूक्लियोफाइल के लिए जो अट्रैक्शन रिएक्टिविटी थी वो क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। ऐसा एलिफेटिक एल्डिहाइड में नहीं हो पाता है, क्योंकि एलिफेटिक एल्डिहाइड में यहां पर इसका कौन सा इफेक्ट लगता है, प्लस आई इफेक्ट लगता है। तो ये लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है और ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है। तो ये जब लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो ये लेस रिएक्टिव है, ये मोर रिएक्टिव है। तो आपसे पूछा है aromatic aldehydes less reactive than aliphatic aldehyde, answer क्या रहेगा बेटा इसमें, अनुनाद, रेजोनेंस। हाँ, तो इस प्रोडक्ट को देखें, आपको इसके अकॉर्डिंग सोचना है बेटा। जब भी कोई ऐसा क्वेश्चन आए तो प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग आपको सोचना होता है। रिएक्शन ये बता रही है कि एल्डिहाइड का किसी तरह से कोई रिएक्शन नहीं होना चाहिए। रिएक्शन ये कह रही है कि कीटोन जो ग्रुप है वो CS2 में कन्वर्ट हो रहा है। C डबल बॉन्ड O को CS2 में कन्वर्ट करने के लिए आपके पास डायरेक्ट तीन ही प्रोसेस है। या तो आप करवा दो कौन सा रिएक्शन, वॉल्फ किश्नर रिडक्शन या क्लीमेंसन रिडक्शन या फिर HI red phosphorus को यूज कर सकते हो। तीन ही कंडीशन है, ठीक है। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि एल्डिहाइड और कीटोन दोनों दे रखे हो तो पहले रिएक्ट कौन करेगा, पहले तो एल्डिहाइड करेगा क्योंकि एल्डिहाइड मोर रिएक्टिव, और क्वेश्चन ये कह रहा है एल्डिहाइड का रिएक्शन नहीं होना चाहिए। इसका मतलब हमें एल्डिहाइड को पहले प्रोटेक्ट करना पड़ेगा। बात समझ में आ रही है? एल्डिहाइड कीटोन दोनों हैं, दोनों में से अगर हमें किसी एक का रिडक्शन करवाना है तो पहले एल्डिहाइड का होगा। अब एल्डिहाइड का रिडक्शन नहीं हो रहा है, क्वेश्चन ये कह रहा है, तो हमें एल्डिहाइड को प्रोटेक्ट करना पड़ेगा, रक्षित करना पड़ेगा। और एल्डिहाइड ग्रुप को प्रोटेक्ट करने का काम कौन करता है, इथाइलिन ग्लाइकोल करती है, इथाइलिन ग्लाइकोल। तो इस बेस पर ये दोनों ऑप्शन रिजेक्ट हो गए। ये इथाइलिन ग्लाइकोल है, ये इथाइलिन ग्लाइकोल है, ये इसका प्रोटेक्शन कर देगा। फिर हमें यहां पर या तो क्या करना है, वॉल्फ किश्नर या क्लीमेंशन या HI। तो देखिए यहां पर वॉल्फ किश्नर वाली कंडीशन दे रखी है, ये यूज नहीं हो सकता क्योंकि अगर आप कीटोन में लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड ऐड करेंगे तो अल्कोहल बनेगा, ये अल्कोहल नहीं दे रखा है, तो ये ऑप्शन ऑटोमेटिक रिजेक्ट हो गया। आपका आंसर क्या आ गया, फोर्थ। बात समझ में आई बेटा आपको? इसमें क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपको थीम बनानी है कि क्वेश्चन में एग्जामिनर आपसे क्या चाहता है, उसके अकॉर्डिंग चलना आपको।
Correct order of boiling point is, boiling point सबसे ज्यादा किसमें होगा? अल्कोहल में, उसके बाद किसमें होगा? एल्डिहाइड में, ये डायरेक्ट याद करना, ईथर में, फिर एल्केन। ये डायरेक्ट याद रखने वाली बात है। कोई पोलैरिटी, हाइड्रोजन बॉन्ड, इनको याद रखना है। इसमें हाइड्रोजन बॉन्ड है, इसमें डाइपोल डाइपोल स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन है, इसमें थोड़ा वीक अट्रैक्शन है, इसमें वान डर वाल्स अट्रैक्शन है। तो फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ के बेस पर आपके पास ये आंसर आए, ठीक है। हाँ तो बेटा इन दोनों के कॉम्बिनेशन से आपको यहां पर सबसे पहले मिलेगा ये। अब इसमें आयोडोफॉर्म रिएक्शन करवाएंगे, आयोडोफॉर्म रिएक्शन करवाएंगे तो आपको यहां पर मिलेगा C S three C O O negative plus C H I three. इसमें H plus add करेंगे, ये B है बेटा, इसमें H plus add करेंगे तो C S three C O O H मिलेगा, ये C हो गया बेटा। अब इसमें ये अल्फा है, यहां पर ये कह रहा है कि रेड फॉस्फोरस और Cl2 दिया हुआ है, तो ये कौन सी रिएक्शन हो गई? एच वी जेड रिएक्शन हो गई। तो CH2Cl और COOH आपके पास डी ऑप्शन आएगा, फर्स्ट आंसर, ठीक है। Which of the following give silver mirror test? Silver mirror test बोला है बेटा इन्होंने, रजत दर्पण परीक्षण बोला है बेटा इन्होंने। तो कोई भी एल्डिहाइड हो, एलिफेटिक हो, एरोमेटिक हो, रजत दर्पण परीक्षण देते हैं। इसमें पॉजिटिव टेस्ट होगा, इसमें पॉजिटिव टेस्ट होगा और इसमें नेगेटिव होगा, इसमें भी पॉजिटिव होगा, इसमें negative test. Silver mirror test तो नेगेटिव होगा ना, ये टॉलन रिएजेंट से रिएक्ट करेगा, व्हाइट प्रेसिपिटेट बनाएगा, लेकिन वो सिल्वर मिरर टेस्ट नहीं होगा बेटा। तो सिल्वर मिरर टेस्ट में ए भी है, बी भी है और डी भी है। ए बी डी आपको देखना है, ए बी डी आपके पास थर्ड ऑप्शन में दिया हुआ है, ठीक है बेटा। तो इसमें देखें, ये एलिफेटिक प्राइमरी अमाइन है, इसको NaNO2 HCl के साथ जब यूज करते हैं तो नो डाउट पहले आपको यहां पर एक कार्बोकैटायन बनाना होगा। क्या बनाना होगा? कार्बोकैटायन बेटा। अब कार्बोकैटायन जब आपने बना लिया है तो नो डाउट आपको यहां दिख रहा है एक रिंग एक्सपेंशन, एक सिक्स मेंबर्ड रिंग आपको दिखाई दे रही है, ऐसे रिंग एक्सपेंड हो गया बेटा ये। अब यहां पर ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है, यहां एक बैक बॉन्डिंग होगी और ये इसको रिलीज कर देगा, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा? फोर्थ आंसर आ जाएगा। एलिफेटिक प्राइमरी अमाइन में NaNO2HCl add करते हैं तो पहले कार्बोकैटायन बनता है, यहां पर रिंग एक्सपेंड हो जाएगी, वलय का विस्तार हो जाएगा और आपको आंसर बैक बॉन्डिंग के थ्रू H plus release हो जाएगा, यहां से H plus release हो गया। Compound A C5H12O on mild oxidation कह रहा है। माइल्ड ऑक्सीडेशन का मतलब है अगर प्राइमरी अल्कोहल है तो वो एल्डिहाइड में कन्वर्ट होगा, सेकेंडरी अल्कोहल है तो वो कीटोन में कन्वर्ट होगा। ये प्राइमरी अल्कोहल है तो ये वाला ग्रुप किस में कन्वर्ट हो जाएगा? एल्डिहाइड में। ये सेकेंडरी है तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा? कीटोन में। ये सेकेंडरी है, ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा? कीटोन में। दोनों साइड C2H5। ये प्राइमरी है, ये एल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, बी, ये सारे बी बना लिए मैंने। B gives two four DNP test, two four DNP इसमें भी होगा, इसमें भी होगा, इसमें भी, इसमें भी। Does not give haloform reaction, does not give haloform reaction. Haloform परीक्षण तथा रजत दर्पण परीक्षण नहीं देता, हैलोफॉर्म परीक्षण नहीं देता है। देखो बेटा, हैलोफॉर्म परीक्षण नहीं देता है ये पूछा है, तो ये हैलोफॉर्म परीक्षण नहीं देता, ये हैलोफॉर्म रिएक्शन देता है, तो ये तो रिजेक्ट करो यहां से। ये भी हैलोफॉर्म नहीं देता, ये भी हैलोफॉर्म नहीं देता। आगे पूछा है does not give silver mirror test, ये तो सिल्वर मिरर टेस्ट देता है, ये रिजेक्ट हो गया। सिल्वर मिरर टेस्ट देता है, ये रिजेक्ट हो गया। आंसर कौन सा आया आपके पास? थर्ड आंसर आ गया। बात समझ में आ रही है बेटा आपको? हमने माइल्ड ऑक्सीडेशन किया, प्राइमरी अल्कोहल से एल्डिहाइड बना लिया, सेकेंडरी अल्कोहल से कीटोन बना लिया। Does not give haloform, haloform ये देता है और यहां लिखा है डज not, तो ये कैंसिल हो गया। फिर लिखा है does not give silver mirror test, ये तो पॉजिटिव टेस्ट देगा, ये कैंसिल हो गया। ये पॉजिटिव टेस्ट देगा, ये भी कैंसिल हो गया, तो बचा कौन सा? Third option. Column A में जो कंपाउंड है वो कॉलम बी कंपाउंड जो है वो किस के साथ रिएक्ट करते हैं? एसीटोन के साथ प्रोडक्ट ये बनेंगे। बेटा हाइड्रेजीन से रिएक्शन करवाएंगे तो क्या मिलेगा? हाइड्रेजोन। तो इसके लिए ये आंसर आएगा। ए में थर्ड आंसर आ रहा है बेटा, ए में थर्ड, ये तो एक ही है आंसर, यही आ गया, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। Semi carbazide, phenyl hydrazine, hydroxyl amine, ये तो हो ही गया, कोई प्रॉब्लम वाली बात ही नहीं है।
अब ये इसको कॉलम को मैच करना है। ये कौन सी रिएक्शन हो गई? क्लीमेंशन रिडक्शन। तो ए में आपको क्या मिल रहा है? क्लीमेंशन रिडक्शन मिल रहा है। ए में सेकंड मिल रहा है, ए में सेकंड मिल रहा है। आंसर डायरेक्ट क्या आ गया? फर्स्ट आ गया, बाकी अपने आप मैच कर लोगे आप, तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। ये कौन सी रिएक्शन होगी बेटा? राइमर टिमान रिएक्शन। कौन सी रिएक्शन हो गई? राइमर टिमान रिएक्शन हो गई। जब आप राइमर टिमान रिएक्शन करवाएंगे तो आपको यहां पर एल्डिहाइड मिलेगा, कंपाउंड ए। अब इसमें HCN से रिएक्शन करवानी है, HCN से न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन होने जा रही है बेटा, ठीक है। नाभिक स्नेही योगात्मक अभिक्रिया, ये न्यूक्लियोफिलिक एडिशन हो गया। आगे इसका हाइड्रोलाइसिस भी करना है, एसिडिक मीडियम में आप इसका हाइड्रोलाइसिस करेंगे। साइनाइड के हाइड्रोलाइसिस से क्या बनता है? Carboxylic acid. ये ऑप्शन देख लो आप कौन सा है, फर्स्ट आंसर, आंसर कौन सा आ जाएगा? फर्स्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। क्लियर है बेटा? आइडेंटिफाई करेक्ट स्टेटमेंट, सही कथन की पहचान करनी है। Phenol can be distinguished from alcohol by sodium bicarbonate, गलत। फिनॉल को अल्कोहल से डिस्टिंग्विश करने के लिए FeCl3 use किया जाएगा, सोडियम बाइकार्बोनेट नहीं, क्योंकि दोनों ही इसके साथ रिएक्ट नहीं करते हैं। ये तो गलत हो गया। Carboxylic acid can be distinguished from phenol, ये बिल्कुल करेक्ट है और आपको सही की पहचान ही करनी थी, तो ये आंसर आ गया, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। इसमें आप देखें क्या करेंगे, यहां पर रेजोनेंस हो रहा है, तो ये तो स्ट्रांग बॉन्ड है, ये वीक बॉन्ड है बेटा। न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होगी तो आई नेगेटिव इस पर अटैक करेगा, तो आपको जो प्रोडक्ट यहां पर मिलने वाला है, एक तो मिलेगा OH और एक मिलेगा आपको यहां पर ऐसे। अब ये इनॉल रूप, इनॉल फॉर्म है, इनॉल रूप है, एसिडिक मीडिया है, टोटोमेराइज होगा, एसिडिक मीडिया है, टोटोमेराइज। ये देखो, एक तो ये आंसर आना चाहिए और एक ये आंसर आना चाहिए। देखो कौन सा है, कौन सा आएगा बेटा? सेकंड आंसर आ जाएगा। बात समझ में आ रही है? ईथर कॉन्सेंट्रेटेड HI के साथ रिएक्शन शो करेगा, कौन सा? Nucleophilic substitution. ये स्ट्रांग बॉन्ड है ड्यू टू रेजोनेंस, तो ये तो ब्रेक होगा नहीं, यहां से ब्रेक होगा, यहां न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा, ये आंसर आ जाएगा।
In which of the following reaction aldehyde और कीटोन डज not form, ना एल्डिहाइड बने ना कीटोन बने, ऐसा देखना है बेटा। ये क्यूमीन है, क्यूमीन में ऑक्सीजन और उसके बाद H plus add करते हैं तो फाइनली जो आंसर आता है वो एक तो फिनोल आता है और एक आता है एसीटोन। कीटोन बन गया ना बेटा, कीटोन बन गया ना। एल्डिहाइड और कीटोन डज not form पूछा है, यहां तो कीटोन बन गया। रोजेनमुंड रिडक्शन, एल्डिहाइड बन रहा है। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट इसके साथ जब रिएक्शन करेगा कीटोन बनेगा बेटा। और जब 3 डिग्री अल्कोहल को कॉपर के साथ हीट करेंगे तो कौन सी रिएक्शन हो जाएगी? एलिमिनेशन रिएक्शन हो जाएगी। और इस एलिमिनेशन रिएक्शन से आपको यहां पर जो आंसर मिलेगा वो एल्कीन मिलेगा। डज not form, answer क्या आ गया आपके पास? फोर्थ आंसर आ गया। एल्डिहाइड कीटोन नहीं बनता है, आंसर फोर्थ आ जाएगा। कार्बोक्सिलिक एसिड जब इसके साथ रिएक्ट करेगा तो आपको मिलेगा C S three C O C L, ये कंपाउंड ए है। इसकी रिएक्शन करवानी है किसके साथ? बेंजीन के साथ रिएक्शन करवानी है। Anhydrous aluminium chloride, FCR reaction हो गई, फ्रिडल क्राफ्ट रिएक्शन हो गई। तो आपको यहां पर जो आंसर मिला वो कुछ ऐसा है। अब देखते हैं, बी गिव, ये बी है, ये बी है। B gives silver mirror test, उसमें सिल्वर मिरर टेस्ट नहीं होगा। B gives yellow precipitate with I two plus NaOH, iodoform test बिल्कुल करेक्ट है, यहां से आपको आयोडोफॉर्म मिल जाएगा। B does not give Friedel Craft, B में फ्रिडल क्राफ्ट नहीं होने वाली। बी में फ्रिडल क्राफ्ट क्यों नहीं होने वाली? क्योंकि बेंजीन रिंग पर एक डीएक्टिवेटिंग ग्रुप जुड़ा है, वी सक्रियणकारी समूह जुड़ा है। बेंजीन पर डीएक्टिवेटिंग ग्रुप जुड़ेगा तो वहां पर फ्रिडल क्राफ्ट रिएक्शन नहीं होगी। तो इसमें सेकंड और थर्ड दोनों ही ऑप्शन करेक्ट है। आंसर क्या चला जाएगा? फोर्थ आंसर चला जाएगा बेटा। C six H five M G B R आपके पास कंपाउंड एक्स है, और जब आप इसमें CO2 add करने के बाद हाइड्रोलाइसिस करते हैं इन एसिडिक मीडिया तो आपको कार्बोक्सिलिक एसिड बनाना होता है। क्या बनाना होता है? कार्बोक्सिलिक एसिड बनाना होता है। आंसर क्या आ जाएगा? फोर्थ आंसर आ जाएगा। ठीक है। Which of the following is least reactive towards HCN? HCN से रिएक्शन पूछा है, मतलब आपसे पूछा है रिएक्टिविटी टुवर्ड्स न्यूक्लियोफाइल, नाभिक स्नेही की प्रतिक्रियाशीलता। एल्डिहाइड मोर रिएक्टिव होता है, कीटोन लेस रिएक्टिव होता है। ये एक कॉमन कॉन्सेप्ट है, स्टेरिक हिंड्रेंस, त्रिविम बाधा के बेस पर। ये एल्डिहाइड है, ये एल्डिहाइड है, ये एल्डिहाइड है, ये कीटोन है, आंसर फोर्थ आ जाएगा। कीटोन की रिएक्टिविटी एल्डिहाइड से कम होती है और आपसे पूछा है लीस्ट रिएक्टिव, सबसे कम क्रियाशील पूछा है कीटोन, ठीक है। Among the following acid which one has the lowest pKa value, न्यूनतम pKa मान पूछा है। लोवेस्ट pKa का मतलब आपसे पूछ लिया स्ट्रॉन्ग एसिड, आपसे प्रबल अम्ल पूछ लिया बेटा, स्ट्रॉन्ग एसिड पूछ लिया। तो इनको अगर आप देखेंगे तो एसिड स्ट्रेंथ, इनकी एसिड स्ट्रेंथ बनेगी इसमें HCOOH, C6H5COOH, CS3COOH और C2H5COOH, ये एसिड स्ट्रेंथ बनेगी। आपसे स्ट्रॉन्ग एसिड पूछा है, ये स्ट्रॉन्ग एसिड है, स्ट्रॉन्ग एसिड है तो इसके लिए लीस्ट pKa है। बात समझ में आ गई बेटा, ठीक है। Which of the following reagent would convert both aldehyde and ketone to corresponding alkane? भाई ये आपसे ये पूछ रहा है, ये ऐसा बनना चाहिए। तीन ऑप्शन है, Clemmensen reduction, Wolff Kishner reduction, HI and red phosphorus. तीनों में से क्या दिया हुआ है? क्लीमेंसन रिडक्शन दिया हुआ है, ठीक है। अब देखो इस रिएक्शन में क्या कर, आपको जब रिएक्टेंट और प्रोडक्ट दोनों दिए जाएं तो आपको देखना है कहां पर रिएक्शन करवानी है, कहां पर नहीं करवानी है। आपको ऐसा रिएजेंट लेना है जो डबल बॉन्ड के साथ रिएक्ट नहीं करता हो और वो रिएजेंट इसका ऑक्सीडेशन कर दे कार्बोक्सिलिक एसिड में। तो पीसीसी नहीं हो सकता क्योंकि पीसीसी अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करता है, एल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन नहीं करता। KMnO4 नहीं लेंगे क्योंकि KMnO4 C double bond C का भी क्या कर देगा बेटा, ऑक्सीडेशन कर देगा। और क्वेश्चन कह रहा है डबल बॉन्ड का ऑक्सीडेशन नहीं होना चाहिए, KMnO4 नहीं ले सकते आप। टॉलेंस रिएजेंट ले सकते हैं क्योंकि टॉलेंस रिएजेंट डबल बॉन्ड पर किसी तरह से कोई चेंज नहीं करता, एल्डिहाइड को कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट कर देगा। लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड तो रिड्यूसिंग एजेंट है, इसका तो चांस वैसे ही खत्म हो गया। आंसर कौन सा आ गया? टॉलेंस रिएजेंट, ठीक है। Find out correct reaction. देखिए बेटा, सबसे पहले CH3 CH2 AgCN, AgCN की जब रिएक्शन करवाओगे तो यहां बनेगा NC, NC का आपको रिडक्शन करवाना है तो CH3 CH2 NH CS3 बनेगा। करेक्ट पूछा है आपसे, करेक्ट, ये और ये मैच नहीं कर रहा है, इसका हाइड्रोलाइसिस करवाना है, इसका हाइड्रोलाइसिस करवाएंगे तो यहां पर कार्बोक्सिलिक एसिड और वो भी सोडियम सॉल्ट, स्पॉनिफिकेशन बिल्कुल सही है, ये भी सही है, करेक्ट तो यही है। ये थ्री डिग्री है, थ्री डिग्री में यहां पर ये नहीं बनेगा, इसकी जगह क्या बनेगा, एल्कीन बनेगा बेटा। Three degree alkyl halide sodium ethoxide के साथ हीट करते हैं तो एलिमिनेशन होता है, एस एन टू रिएक्शन नहीं होता है, तो ये भी गलत हो गया। फिनॉल को ब्रोमीन वाटर के साथ रिएक्ट करेंगे तो ये नहीं बनेगा, ट्राइब्रोमोफिनॉल बनेगा, ये भी गलत हो गया, आंसर ये आ गया सेकंड। ठीक है, मैं उम्मीद कर रहा हूं आप लोगों को अगर पेपर में कहीं कोई किसी क्वेश्चन में डाउट आया है तो VIDEO SOLUTION से आपका वो डाउट क्लियर हो गया होगा। फिर भी कहीं भी किसी क्वेश्चन में डाउट रहे तो आप इस वीडियो को दोबारा देखें, अच्छे से समझें। क्वेश्चन उसी पैटर्न को फॉलो कर रहे हैं जो आपके NEET में इस समय आ रहे हैं। ठीक है, अच्छा पढ़ें बेटा, अपना Best दें। Thank you, जय CLC.